नमस्कार, गुड इवनिंग, बहुत स्वागत है आप सबका। आप देख रहे हैं टॉप 5, एक ऐसा बुलेटिन जिसमें 5 बजते ही 25 खबरों का पूरा अपडेट हम आपको देते हैं। और सबसे पहले एक बड़ी खबर रायपुर से। नवा रायपुर में फूड पॉइजनिंग से 30 से ज्यादा गायों की मौत हो गई है। 100 गाय अब भी बीमार हैं, कई की हालत गंभीर है।
तरीके के पूरे गांव भर में ग्राम सूता है, यहाँ पर जो गाय है उनकी जो डेथ है वो हो चुकी है।
जिला प्रशासन ने मुआवजे का ऐलान कर दिया है, लेकिन अभी भी मुक्तांगन परिसर के बाहर कचरा फैला पड़ा हुआ है।
आप देखिए, आप हमारे कैमरामैन योगेंद्र दिखा रहे होंगे कि घर के बाहर है, उनके सामने भी जो है गाय की डेड बॉडी पड़ी है।
प्लास्टिक कचरे के बीच में मवेशी खाना खाते दिखे। कचरा नहीं हटने से खतरा बढ़ने की आशंका है।
आप हमारे पीछे कहना है कि अव्यवस्था के कारण ये मौत हुई है।
रायपुर में युवा मितान सम्मेलन का आयोजन किया गया था और इस कार्यक्रम में राहुल गांधी शामिल हुए थे, लेकिन कार्यक्रम के बाद ये बात सामने आई कि जिस कंपनी को कार्यक्रम के दौरान खाने का ठेका दिया था उसने बड़ी लापरवाही की है।
अधिकांश गाय सभी बिगड़ी हुई है। इसलिए गांव कि एनिमल है और बातचीत करेंगे क्या
कंपनी ने हजारों पैकेट खाना बिना बांटे फेंक दिया। बताया गया खाना 2 दिन पहले पैक कर लिया गया था। गायों की यही सड़ा खाना खाने के बाद में फूड पॉइजनिंग से मौत हुई है।
पैकिंग करे है ओकर वजह से हो और बहुत सारा गाय जंगल में मरे है।
तो नवा रायपुर में फूड पॉइजनिंग से गायों की मौत हुई है।
जो फूड पॉइजनिंग का शिकार ये गाय है और इसी तरीके के पूरे गांव भर में ग्राम यहाँ पर गाय है, उनकी जो डेथ है
100 गाय बीमार पड़ी हैं, कई की हालत गंभीर है। जो 2 दिन पहले आयोजन हुआ था उसमें आए फूड पैकेट्स को खाने के बाद गायों की हालत खराब हुई और अभी भी कई फूड पैकेट वहां पड़े हुए हैं, इस तरह की जानकारी है।
हमारे कैमरामैन योगेंद्र दिखा रहे होंगे कि जो घर के बाहर है उनके सामने भी जो है गाय की डेड बॉडी पड़ी हुई है। आप हमारे पीछे कहना है कि अव्यवस्था के कारण ये गायों की।
रायपुर की एयर होस्टेस रूपल ओगरे की मुंबई में संदिग्ध मौत हो गई है। मुंबई अंधेरी के एनजी कॉम्प्लेक्स के फ्लैट में लाश मिली। पुलिस की जांच में बिल्डिंग की सफाई कर्मी विक्रम अटवाल ने आरोप कबूला है। आरोपी से पूछताछ में पुलिस की टीम जुटी हुई है। रायपुर के राजेंद्र नगर की रहने वाली थी रूपल ओगरे। एयर इंडिया में एयर होस्टेस पद पर काम किया करती थी। अंधेरी के एनजी कॉम्प्लेक्स के एक फ्लैट में एयर होस्टेस की लाश मिली है और इस मामले में जो संदिग्ध है, जिसे आरोपी बनाया गया, उसने अपना आरोप कबूल किया है, उसने अपने ऊपर लगे हुए आरोप को स्वीकार किया। सफाई कर्मी विक्रम अटवाल ने आरोप को कबूला है। पूछताछ पुलिस कर रही है। रायपुर के राजेंद्र नगर की रहने वाली थी रूपल ओगरे। एयर इंडिया में एयर होस्टेस के पद पर पदस्थ थी। संदिग्ध परिस्थिति में इसकी मौत हो गई है फ्लैट में।
इधर इंदौर में बदमाशों की रशियन पार्टी का एक वीडियो सामने आया। शराब पार्टी के साथ साथ रशियन डांसर्स को भी बुलवाया गया। गैंगस्टर अरुण वर्मा का जन्मदिन बताया गया था, इसी के पार्टी में ये वीडियो बनाया गया। बदमाशों में मनोहर वर्मा, शैलू जायसवाल और कई सटोरिये शामिल दिखते हैं। ये वीडियो स्काई लाइन रिजॉर्ट का बताया गया। इस वीडियो के सामने आने के बाद नाइट कल्चर, पब कल्चर, इस तरह के आयोजन जिसके ऊपर रोक लगी है, इसके बावजूद ये कैसे हो रहा है इंदौर में, ये सवाल उठ गया है। इधर जबलपुर में युवक का बंदूक लेकर डांस करने का वीडियो भी आप देख रहे हैं, ये सोशल मीडिया पर वायरल है। हाथ में पिस्टल लेकर डांस करता हुआ युवक दिखा। वीडियो के बैकग्राउंड में कुछ गाना बजता हुआ सुनाई पड़ रहा है। युवक ने करीब 1.5 महीने पहले सोशल मीडिया पर इस वीडियो को अपलोड किया था। सूचना मिलते ही पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार किया, पिस्टल और कारतूस को जब्त कर लिया। वहीं आरोपी संजू लोधी के खिलाफ पूर्व से एक दर्जन से ज्यादा मामले दर्ज बताए गए। फिलहाल वो फरार था। उसके खिलाफ अदालत में स्थायी वारंट जारी किए गए थे। वीडियो सामने आने के बाद उसको गिरफ्तार किया, आगे इसकी जांच की जा रही। इधर छत्तीसगढ़ के जांजगीर जिले में शराब से मौत की खबरें लगातार मिल रही हैं। आज अकलतरा के परसाहीबाना गांव में शराब पीने से 3 लोगों की जान चली गई। मृतकों में 2 तो सगे भाई बताए गए। जिले में 3.5 महीने में ये तीसरी वारदात है। अब तक 8 लोगों की जान गई है। परसाही गांव में संजय सांडे, संत कुमार सांडे और जितेंद्र सांडे ने शराब पी, जिसके बाद तीनों की तबीयत बिगड़ी और अकलतरा अस्पताल ले जाने पर 2 सगे भाई संजय और जितेंद्र को डॉक्टर ने मृत घोषित कर दिया। तीसरे व्यक्ति जितेंद्र को बिलासपुर रेफर किया है। रास्ते में उसने दम तोड़ दिया। इस घटना के बाद इलाके में हड़कंप मच गया है। इसके पहले भी 31 अगस्त को देसी शराब पीने से 2 लोगों की मौत हुई थी। 15 मई को जहरीली शराब पीने से सेना के जवान समेत 3 लोगों की मौत हो गई थी। चलिए अब आते हैं पॉलिटिकल खबरों पर। जन आशीर्वाद यात्रा में न बुलाने पर पूर्व मुख्यमंत्री फायर ब्रांड नेत्री उमा भारती बेहद खफा हैं। उन्होंने एक बार फिर अपनी भड़ास का इजहार किया। उन्होंने लिखा है Twitter के ऊपर कि जन आशीर्वाद यात्रा में अब तो बुलाने पर भी नहीं जाऊंगी। हालांकि उन्होंने लिखा कि सीएम शिवराज कहेंगे तो चुनाव प्रचार जरूर करूंगी। पार्टी को खून पसीने से खड़ा किया है, नुकसान नहीं होने दूंगी। इसके साथ ही उन्होंने नेताओं से वीआईपी कल्चर छोड़ने की अपील की। दरअसल जन आशीर्वाद यात्रा में नहीं बुलाए जाने पर उमा भारती बेहद नाराज हैं, क्षुब्ध हैं। उन्होंने कहा था कि जन आशीर्वाद यात्रा में मुझको नहीं बुलाया गया, डर है कि सरकार बनने के बाद मुझे पूछेंगे भी कि नहीं।
विधानसभा चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी की तैयारियां जोरों पर हैं। प्रदेश और केंद्रीय नेता लगातार बैठकें लेकर जायजा ले रहे हैं। इसी बीच राजनांदगांव में विधानसभा स्तरीय ग्रामीण कार्यकर्ता सम्मेलन हुआ। आयोजन में प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह ने शिरकत की है। इस दौरान कार्यकर्ताओं को विधानसभा चुनाव को लेकर कई दिशा निर्देश भी दिए हैं। मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की जन आशीर्वाद यात्रा सतना जिले के चित्रकूट और रामपुर विधानसभा होते हुए सतना में प्रवेश कर चुकी है। आज जन आशीर्वाद यात्रा रीवा रोड के ओम रिजॉर्ट से शुरू हुई और सतना जिले की 3 विधानसभाओं से गुजरते हुए रात तक मैहर पहुंच जाएगी। सतना, रैगांव और नागौद विधानसभा क्षेत्र के 42 जगहों पर यात्रा का स्वागत होगा। उचेहरा में रोड शो के बाद यात्रा रात्रि में मैहर पहुंचकर विश्राम करेगी। जन आशीर्वाद यात्रा में प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा और सतना सांसद और विधायक मौजूद रहेंगे। जन आशीर्वाद यात्रा को लेकर गृह मंत्री का यह दावा है कि 2018 से कहीं ज्यादा सीटें बीजेपी को इस बार मिलेंगी। कांग्रेस और कमलनाथ पर निशाना भी उन्होंने साधा। चिंता है मध्य प्रदेश में सूखे की। सूखे के हालात चिंताजनक स्थिति की तरफ हैं। कम बारिश होने से किसानों के माथे पर बल है। फसल खेत में पड़ी पड़ी सूख रही है। जमीनें दरारों से भरी दिखती हैं। मक्का, सोयाबीन, तुअर की फसल सबसे ज्यादा प्रभावित हो रही है। 53 में से 45 जिलों में सूखे की स्थिति वर्तमान में बनी है। 27 जिलों में 46% कम बारिश हुई है। मक्का, सोयाबीन, तुअर की फसल सूखने की कगार पर है। सतना, अशोकनगर, मंदसौर, खरगोन, खंडवा, भोपाल, सीधी, गुना, शाजापुर, रीवा सूखे की चपेट में है। वहीं मौसम विभाग की माने तो सितंबर में एक बार फिर सिस्टम एक्टिव होने की संभावना है। 4 से 5 सितंबर के आसपास बंगाल की खाड़ी में सिस्टम एक्टिव हो सकता है। 6 से 7 सितंबर तक लो प्रेशर एरिया एक्टिव होगा। 18 से 19 सितंबर तक सिस्टम बने रहने की संभावना भी व्यक्त की है। तो स्थिति आप देख रहे हैं, बांधों की स्थिति भी आप देखें कि प्रदेश के तकरीबन सभी बांध 5-6% से लेकर 55% तक खाली हैं। वहीं मध्य प्रदेश में सूखे की स्थिति को भांपकर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान लगातार चिंतित हैं। सूखे की स्थिति पर मुख्यमंत्री ने आज महाकाल के दर पहुंचकर पूजन अर्चन की। महाकाल से सीएम शिवराज ने आज प्रदेश में अच्छी वर्षा की कामना की। 66 पुजारी और पुरोहितों ने एक साथ महारुद्री का पाठ किया। पूजन के बाद मुख्यमंत्री ने बताया कि अधिकारियों से कहा है कि बांधों से पानी छोड़ें, अभी फसलें बचाई जा सकती हैं। बारिश नहीं होने से किसानों के सामने बिजली का संकट पैदा हो रहा है। हमारी टीम लगी है, कुछ प्रदेशों से बातचीत जारी है, अन्य प्रदेश से बिजली ली जाएगी। बिजली संकट दूर करने और वर्षा के लिए किसान भी अपने अपने गांव में पूजन करें और इसके बाद जो स्थिति बनेगी मिलकर देखेंगे।
आज महाकाल महाराज की शरण में आया हूं और यही प्रार्थना की है। इसी भाव से आज महाकाल महाराज की पूजा की है। वो हम सब पर कृपा की वर्षा करें, अच्छी बरसात हो जाए।
इंदौर में नगर निगम ने कार्रवाई की। 50 साल पुराने एक जर्जर मकान को जमींदोज कर दिया। रहवासियों को जर्जर मकान से खतरा हो रहा था। नगर निगम ने नोटिस देकर मकान को ध्वस्त किया है। मध्य प्रदेश में आज 230 अनाज मंडियों के तकरीबन 25,000 व्यापारियों ने हड़ताल कर दी। व्यापारी महासंघ समिति के आह्वान पर अनाज व्यापारी मंडी टैक्स 1.5% से घटाकर 1% करने और दुकानों के लाइसेंस नवीनीकरण की अनिवार्यता समाप्त करने समेत कुल 11 सूत्री मांगों पर हड़ताल पर हैं। हड़ताल के दौरान किसी भी तरह के कामकाज नहीं होंगे। इधर रायपुर में स्वास्थ्यकर्मियों की हड़ताल जारी है। 15वां दिन है। अब तक 1200 स्वास्थ्यकर्मियों की बर्खास्तगी हो चुकी है। निलंबन और एफआईआर के बाद से आंदोलन और बढ़ गया है। हड़ताल से लोगों को कई तरह की दिक्कतें हैं। इधर राज्य में स्कूली बच्चों ने बीओ दफ्तर का घेराव किया। सिर्री कला गांव के हाई स्कूल के बच्चों ने घेराव किया है। 2 साल से शिक्षकों की कमी से बच्चे परेशान हैं। 4 विषय के टीचर्स की कमी है। बच्चों ने मांग पूरी न होने पर चक्का जाम की चेतावनी भी दी। भिंड के युवक की भोपाल में संदिग्ध मौत हो गई, जिसके बाद इटावा रोड के इंदिरा गांधी चौराहे पर परिजनों ने शव रखकर चक्का जाम किया। हत्या का आरोप है। मामले में जांच की मांग है। मुरैना में 15,000 रुपए की रिश्वत लेते पटवारी को गिरफ्तार किया गया है। ग्वालियर लोकायुक्त टीम ने सुरेश बंजारा को रिश्वत लेते पकड़ा। किसान से जमीन के नामांतरण के लिए रिश्वत मांगी गई थी। पटवारी जोरा तहसील के गलेथा हल्के में पदस्थ था। नवोदय कॉलोनी पटवारी के निवास पर उसको गिरफ्तार किया गया। भोपाल में चयनित पटवारी अभ्यर्थियों पर कार्रवाई की गई। 50 से 60 अभ्यर्थियों पर एफआईआर हो गई है। नियुक्ति को लेकर रविवार को नीलम पार्क में प्रदर्शन कर रहे थे। जहांगीराबाद पुलिस ने केस दर्ज किया था।
ग्वालियर में होमवर्क न करने पर छात्र की पिटाई कर दी गई। 8वीं के छात्र की प्लास्टिक की पाइप से पिटाई का मामला सामने आया। ये घटना प्राइम क्लासेस कोचिंग की है। रविवार देर रात परिजन ने शिक्षकों के खिलाफ केस दर्ज करा दिया। महाराजपुरा थाने में 2 कोचिंग संचालक और 3 टीचर्स पर केस दर्ज हुआ है। ग्वालियर में डेंगू का कहर है। 24 घंटे में 6 नए मरीज मिले हैं। 44 सैंपल्स की जांच की गई। जिले में डेंगू मरीजों की संख्या 88 तक पहुंच गई। बैकुंठपुर में मवेशियों के साथ विरोध प्रदर्शन करते लोग दिखे। मवेशियों को लेकर नगर पालिका पहुंचे। 200 मवेशियों को लेकर नगर पालिका पहुंचकर लोगों ने विरोध प्रदर्शित किया। मवेशियों के जूनापारा और केनापारा में आने से लोगों की नाराजगी है। मवेशी फसलों को काफी नुकसान पहुंचा रहे हैं। नर्मदापुरम जिले के ग्राम सामोन में रेत का अवैध परिवहन करते एक डंपर ने एक कार को जोरदार टक्कर मारी। 2 पुलिसकर्मियों समेत 3 लोग इसमें गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। तीनों को पहले सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र ले जाया गया। हालत नाजुक होने पर उन्हें एम्बुलेंस से नर्मदापुरम के एक निजी अस्पताल भेजा गया, जहां इलाज के दौरान एक पुलिसकर्मी ने दम तोड़ दिया। पुलिसकर्मी जगजीत सिंह माखननगर थाने में पदस्थ था। पुलिस ने बताया कि शासकीय गोपनीय काम के लिए प्राइवेट कार से दोनों पुलिसकर्मी नसीराबाद जा रहे थे, तभी हादसा हुआ। इंदौर में हुई हत्या के दौरान का एक वीडियो सामने आया। पंडरीनाथ थाने के कबूतर खाने की घटना है। सलमान लाला गैंग के बदमाशों का हंगामा करते हुए वीडियो आप देख पाएंगे। हत्या से ठीक पहले बदमाशों ने इलाके में तोड़फोड़ की। कल क्रिकेट खेलने को लेकर विवाद हुआ था। चाकू मारकर एक युवक की हत्या कर दी गई थी। हमले में 3 लोग जख्मी हो गए थे। हमलावरों ने हवाई फायरिंग भी की और उसी दौरान का यह वीडियो बताया गया कि जब पहले हंगामा किया और बाद में हत्या कर दी गई। खरोरा से खबर, जहां नहर में महिला की लाश मिली है। पति के साथ नहर में नहाने गई महिला की लाश मिल गई। दुर्गेश्वरी सिन्हा फिसलकर नहर में बह गई थी। बंगोली मुरा नहर में महिला का शव मिला है। मंदिर असौद की रहने वाली महिला बताई गई। मरवाही में इन दिनों हाथियों का उत्पात दिखाई पड़ रहा है। 5 हाथियों का दल पहुंचने से ग्रामीण दहशत में हैं। सिवनी से मरवाही जाने वाले मेन रोड पर हाथी पहुंच गए हैं। घरों को नुकसान भी पहुंचा रहे हैं। हाथियों के दल में सिवनी, चिचगोहना और पंडरी इलाके में 12 से ज्यादा किसानों की फसलों को काफी नुकसान दिखा है। इसे देखते हुए वन विभाग ने अलर्ट जारी किया है और हाथियों से दूर रहने की नसीहत। रविवार को पुलिस की एक बस सेना के वाहन से टकरा गई। हादसे में 17 पुलिसकर्मी और 3 महिला कैदी घायल हो गए। श्रीनगर की सेंट्रल जेल से भद्रवाह जेल जा रही पुलिस की बस मरोग के पास में आगे चल रहे सेना के वाहन से टकरा गई। सभी घायलों को रामबन जिला अस्पताल में भर्ती किया है।
रतलाम के ग्राम पलसोड़ा में ग्रामीण अच्छी बारिश के लिए तरह तरह के टोटके कर रहे हैं। ग्रामीणों ने पहले तो मेढक मेढकी की यात्रा निकाली, पूजा अर्चना की, फिर ढोल नगाड़ों के बीच में सरपंच को गधे पर उल्टा बिठाकर घुमाया। इसके बाद भगवान इंद्रदेव से अच्छी बारिश की कामना की है। और छत्तीसगढ़ के लिए राहत भरी खबर, प्रदेश में कल से मौसम का मिजाज बदला हुआ है। मौसम विभाग ने 10 जिलों में भारी बारिश के आसार जताए हैं। इसमें सरगुजा, जशपुर, कोरिया, सूरजपुर, बलरामपुर, पेंड्रा, बिलासपुर, कबीरधाम, बस्तर और सुकमा में भारी बारिश की संभावना है। वहीं कुछ स्थानों पर बिजली गिरने के भी आसार हैं। मौसम विज्ञानी जनकराम साहू ने बताया कि प्रदेश में आने वाले एक हफ्ते तक अच्छी बारिश होगी। इसरो ने चंद्रमा की सतह पर चंद्रयान 3 के विक्रम लैंडर की एक बार फिर सॉफ्ट लैंडिंग कराई। इसकी जानकारी इसरो ने खुद सोशल मीडिया पर दी। इसरो ने कहा, विक्रम लैंडर अपने मिशन के उद्देश्यों को पूरा करने की दिशा में आगे बढ़ा है। ये उम्मीद भरे एक प्रयोग से सफलतापूर्वक गुजरा है। इसरो की ओर से बताया गया कि कमांड मिलने पर विक्रम ने इंजन को फायर किया। अनुमान के मुताबिक करीब 40 सेंटीमीटर तक खुद को ऊपर उठाया और आगे 30 से 40 सेंटीमीटर की दूरी पर सुरक्षित लैंड भी किया। इसरो ने चंद्रमा पर एक बार फिर विक्रम लैंडर की सॉफ्ट लैंडिंग पर कहा है कि इस प्रक्रिया से भविष्य में सैंपल वापसी और चंद्रमा पर मानव अभियान को लेकर आशाएं बढ़ गई हैं। और अब बारी है यूपी अपडेट की। बाराबंकी में 3 मंजिला घर गिरने से 8 घंटे बीत जाने के बावजूद रेस्क्यू ऑपरेशन अब तक पूरा नहीं हुआ। मलबे के नीचे फंसे लोगों को बाहर निकालने के लिए एनडीआरएफ, एसडीआरएफ की टीम लगातार मशक्कत कर रही हैं। अब तक 15 लोगों को बाहर निकाला गया है, जिनमें से 3 की मौत हो गई। तीसरा शव दोपहर करीब 2 बजे मलबे से निकाला गया। जो घर गिरा वो 20 साल पुराना बताया गया। कमजोर नींव पर 3 मंजिला बिल्डिंग बनवा ली गई थी। ये घटना फतेहपुर कोतवाली क्षेत्र की है। हापुड़ में वकीलों पर हुए लाठीचार्ज को लेकर लखनऊ में बड़ा प्रदर्शन किया गया। वकीलों ने पुलिस प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी की, मामले में कार्रवाई की मांग की। बड़ी संख्या में वकील लखनऊ के स्वास्थ्य भवन से परिवर्तन चौराहे की ओर बढ़ रहे हैं और पुलिस प्रशासन के खिलाफ लगातार नारेबाजी की।
उत्तर प्रदेश के बरेली में बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री को हत्या की धमकी देने वाले आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। आरोपी अनस अंसारी ने instagram पर धमकी भरा पोस्ट लिखा था। इसे लेकर हिंदू जागरण मंच और विश्व हिंदू परिषद ने थाने पहुंचकर पूरे मामले की शिकायत की। आरोपी के खिलाफ सख्त एक्शन की मांग की। इस मामले को गंभीर पाकर पुलिस ने भी केस दर्ज किया और आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी बरेली के हाफिजगंज इलाके के रिठौरा क्षेत्र का रहने वाला बताया गया। लखनऊ में अल्पसंख्यक कल्याण और वक्फ बोर्ड के 100 कनिष्क सहायकों को नियुक्ति पत्र वितरण किया गया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने नियुक्ति पत्र सौंपा है। लोक भवन सभागार लखनऊ में ये कार्यक्रम आयोजित हुआ है। मिर्जापुर जिलाधिकारी के पद से तबादले के बाद में आईएएस दिव्या मित्तल की विदाई चर्चा में है। विदाई कार्यक्रम के दौरान भारी संख्या में मौजूद महिलाओं ने महिला आईएएस को गुलाब के फूलों की पंखुड़ियों से नहला दिया। डीएम की इस विदाई का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल है।